सब्सक्राइब कीजिए महेश टेक्निकल चानल को प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो गाईज आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप किस तर से SMS के बैक अप ले सकते हो और उसे रिस्टोर कर सकते हो तो गाईज अगर आप अपने phone में software flash करते हो या फिर factory reset करते हो अपने phone को तो आपके सारे SMS जो है वो delete हो जाते हैं remove हो जाते हैं तो गाईज इस वीडियो में आपको बताऊंगा आपके important SMS को आप किस तरह से backup कर सकते हो और आप जब चाहो तब उसे restore भी कर सकते हो बहुत ही आसाने से तो गाईज इसके लिए आपको एक application download करनी पड़ेगी जिसका नाम है SMS backup and restore तो इस application की link में आपको description में दे दूँगा या फिर आप Google Play Store से भी इसे download कर सकते हो तो गाईज इस application को आपको simply install कर लेना है 4.5 की rating इसे मिली है तो काफी अच्छी rating से आप यहाँ पर screenshot भी देख सकत करना है और जितने भी permissions आपको है यहां पर मिलेंगे उने सबको allow करते जाना है तो ऐसे आने के बाद guys आपके सामने first screen यहां पर आ जाएगी तो आपको मैं पहले बता दूँ कि मेरे phone में यहां पर देखे message में इतने सारे messages हैं तो मैं इसे backup करूँगा उसके बाद आपको इस सारे options मिल जाते हैं जैसे कि आप यहां पर backup now restore इसके बाद आप transfer कर सकते हो बाद में आप view backups कर सकते हो यानि backup किया हो तो व्यू कर सकते हो उने उसके बाद manage कर सकते हो और setting यहां पर आपको दिखाई देगी तो हम simply backup करना है तो हम backup पर click करेंगे तो आपको सामने यहां पर call logs और messages को option आजाएगा तो अगर आपको call logs नहीं चाहिए तो disable कर दीजे सिर्फ messages चाहिए तो आपको सिर्फ messages को enable कर दीजे मैं यहां पर दोने enable करूंगा तो आपको यहां पर नीचे की तरफ देख से Google Drive को option मिल रहा है तो आप यहां पर simply नीचे आपको और एक option मिल जाता है ज Dropbox पर भी भेज सकते हैं लेकिन मैं यहां पर मेरे SD card में रखूंगा तो मैं यहां पर simply your phone जो option है उसे use करने वाला हूँ अगर आप Google Drive का use करते हो तो आपको email id देनी पड़ेगी और connect करना पड़ेगा अपने email id को तो यहां पर देख सकते हैं आप phone storage दिखा रहा है तो मैं य custom choose करूंगा और यहां पर SD card select करके यहां पर जो folder में आपको आपका backup रखना है उस folder को select करके यहां पर select कर जूंगा तो यहां पर मेरा custom folder है वह select हो जाएगा इतना करने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर select हो चुका है इसके बद आपको backup क्लिक करना है और जितनी परमिश है इसलिए तूरंत यह हो गया है तो अब मैं आपको restore भी करके बताऊंगा तो आप यहां पर अगर three dot option पर click करके view backups करेंगे तो आप backups यहां पर देख सकते हैं तो guys आप मैं आपको restore भी करके दिखाता हूं तो restore करने से पहले मैं आपने जो sms है उन्हें सबको delete कर देता हूं तो देख सकते हैं मेरे sms जो है इन्हें मैं आप delete कर रहा हूं क्योंकि इसका जो backup है मैंने अल्ड़ेडी ले लिया है तो अब मैं इसे delete करके आपको restore भी करके दिखाऊंगा कि यह application ठीक से काम करती है या नहीं करती है तो guys देख सकते ह या अप्लिकेशन सारे sms को delete कर दिया है तो अब मैं अपनी application को फिर से open करूंगा और open करने के बाद आपको फिर से जाना है 3.option पे तो यहां पर आप 3.option क्लिक कीजिए फिर आपको restore का option मिलेगा यहां पर आपको क्लिक करना है तो यहां पर देखे आपके सारा जाएंगे dropbox local और drive का तो हमने local किया है याने SD card में तो आप देख सकते है यह directly detect कर लिया है इसने या फिर अगर direct detect नहीं करता है तो आप यहां आप से नीचे से choose कर सकते हैं अपनी location तो हम यहां पर yes कर देते हैं तो जितनी permissions आएंगे आपको simply allow करते जाना है तो आप देख सकते हैं यह store भी हो रहा है तो और यह complete हो चुका है तो call logs और sms मेरे दोनों की दोनों आ चुके हैं तो simply yes yes करते जाना है यहां पर yes messenger आपने अब आ चुके हैं तो इस तर से आप अपने किसी भी important messages को backup कर सकते हो और उसे जब चाहो तब restore भी कर सकते हो तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो like किजिए शर किजिए subscribe किजिए आमारे चैनल को जिसके नाम है महेश टेक्निकस थैंके सो मज़ वाचिं और आम आम कि प्याए है तो धिसे दूड़ किरू यह जब ही तो